सरोकार।
बहुत बहुत नमस्कार साथियों, मैं सोमनाथ कश्यप आज इस गणतंत्र दिवस के विशेष कार्यक्रम में, गणतंत्र उत्सव में आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। आज़ादी के महोत्सव की शुरुआत से पूर्व या उसके उपरांत हमारे विभिन्न साहित्यकार कवियों ने एक बहुत बड़ी पृष्ठभूमि तैयार करी। या हम बात करें अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक के मध्य में अनेक क्रांतियां हुई, अनेकानेक आंदोलन हुए, और लेकिन उन आंदोलनों को एक नया स्वरूप, क्रांतिकारी स्वरूप देने का काम हमारे विभिन्न प्रकार के साहित्यकारों, कवियों ने दिया। वो गद्य के माध्यम से, पद्य के माध्यम से, विभिन्न प्रकार के माध्यम से उन्होंने इस आज़ादी को एक महत्वपूर्ण भूमिका में समावेशित किया। आज उन्हीं को याद करते हुए Prime TV के इस विशेष उत्सव में हम आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। और ये अभिनंदन, ये, ये उत्सव महोत्सव उन्हीं कवियों के बीच में, उन्हीं उन कवियों के माध्यम से हम आज उन सभी अनेक शहीद हुए हमारे क्रांतिकारी साहित्यकारों को समर्पित है। मैं आज आपको इन कवियों के माध्यम से इस कार्यक्रम को एक नई ऊंचाइयों तक ले जाने का हम लोगों का कार्य रहेगा। हमारा यह कार्यक्रम मैं आज आपके समक्ष में बहुत देख रहे हैं कवि कवित्री जो देश के वरेण्य हैं, विभिन्न प्रकार से आपके मध्य में आज इस गणतंत्र उत्सव को मनाएंगे। मैं पहले कवि को आपसे परिचय कराता हूँ, गोंडा की भूमि से आते हैं श्री चंदन तिवारी जी, जो हमारे मध्य में हैं। हम इनका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। साथ में साथ उसी भूमि से जहां गोस्वामी तुलसीदास हुए और अदम गोंडवी जी, गोंडा से उसी भूमि से श्रीमती नीता सिंह जी हैं, हम इनका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। एक ओज का एक ऐसा बड़ा नाम जो पूरे देश में बड़े मन से सुना जाता है, उनकी कविताएं, उनके गीत, उनके छंद से आज की नई, नई पीढ़ी बहुत सारी प्रेरणा लेती है। ऐसे शिक्षक व साहित्यकार आदरणीय अमरनाथ जी हमारे मध्य में हैं, हम उनका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। मैं सोमनाथ आपको, आप सभी के मध्य में आज इस कार्यक्रम को संचालित स्वरूप करूंगा। तो मैं पहले कवि के बुलाने से पहले हमारे कवि कुनबे के बहुत बड़े कवि, शायर, गीतकार आदरणीय नीरज जी की पंक्तियों से इस कार्यक्रम का प्रारंभ करना चाहता हूं। वो कहीं कहेगा कि आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य, आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य, मानव होना भाग्य है, कवि होना सौभाग्य। तो इस सौभाग्यता को हम सभी ग्रहण करते हुए मैं पहले कवि को आमंत्रित करता हूं श्री चंदन तिवारी जी को कि वो आए और अपना काव्य पाठ करें।
Prime TV के माध्यम से आज गणतंत्र दिवस के पावन उत्सव पर मैं चंदन तिवारी रुद्र Prime TV के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन करता हूं।
कार्यक्रम को शुरू करने से पहले मैं Prime TV का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि जिस गणतंत्र दिवस को लाने के लिए, आज़ादी के लिए हमारे देश के सैनिक, हमारे देश के करोड़ों करोड़ों बलिदानी बेटे शहीद हो गए और वो पावन उत्सव हमारे बीच में आया। ऐसा विशेष कार्यक्रम गणतंत्र उत्सव के नाम से Prime TV हमारे बीच में लेकर के आया है। मैं उसका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। मैं चार पंक्तियों से अपनी बात को रखता हूँ और जितने भी दर्शक मुझे सुन रहे होंगे कहीं ना कहीं उनको रोमांच होगा कि वास्तव में ये भरत भूमि है क्या। मैं पंक्तियां रखता हूँ कि पूर्वजों की निशानी वतन के लिए, आखिर क्या करके हमारा देश इतना समृद्धशाली बना और ये गणतंत्र का उत्सव हमारे बीच में आया कि पूर्वजों की निशानी वतन के लिए, पूर्वजों की निशानी वतन के लिए, ऐसी अनुपम कहानी वतन के लिए, और हाँ तिरंगे में लिपटे कहा वीर ने, है हमारी जवानी वतन के लिए, है हमारी जवानी वतन के लिए।
हाँ। हाँ। अरे वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर।
और मैं तब चार पंक्तियां और विशेष रूप से आज इस कार्यक्रम के माध्यम से रखना चाहता हूं। बहुत प्रश्न उठते हैं हमारे देश में, कहा जाता है कि हम अपनी देश की मिट्टी को माँ क्यों कहते हैं। मैं एक छंद के माध्यम से आज अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि आखिर ऐसी कौन सी विशेषता है हमारे देश की मिट्टी में कि हम इसको माँ कहते हैं, पूरा विश्व अचंभित रहता है। मैं पंक्तियां रखता हूं कि कोटि कोटि है नमन है प्रणम्य है सुरम्य, चीर कर छाती हमें अन्न जो खिलाती है। क्या है हमारे देश की मिट्टी की महिमा कि कोटि कोटि है नमन है प्रणम्य है सुरम्य, चीर कर छाती हमें अन्न जो खिलाती है, और सारे उपमेय उपमान फीके पड़ जाते, सस्य श्यामला ये जब देवों को लुभाती है, और साथ जब छोड़ देता अपना शरीर मित्रों, क्या करती है भारत माता हमारे लिए कि साथ जब छोड़ देता अपना शरीर यारों, निज जननी भी नहीं साथ निभा पाती है, और परिवार वाले जब शमशान छोड़ आते, तब माता भारती ही गोद में सुलाती है, तब माता भारती ही गोद में सुलाती है।
वाह, वाह। वाह वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर चंदन, वाह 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 वाह,
और मैं चार पंक्तियां आपके मध्य में रखता हूं कि देश हित मर मिटने का जो उठे सवाल, आज हम गणतंत्र का उत्सव मना रहे हैं, गणतंत्र किनके बल पे जिंदा है, मैं उन शहीदों के लिए और उन देश के सैनिकों के लिए पंक्तियां रखता हूं कि देश हित मर मिटने का जो उठे सवाल, जननी का प्यारा एहसास नहीं गिनते, प्यार मनुहार परिवार की तो बात छोड़ो, एकमात्र शेष रही आस नहीं गिनते।
स्वागत है। वाह।
आज हम घर में बैठ करके गणतंत्र का उत्सव मना रहे हैं।
वाह।
मित्रों सोचिएगा, हमारे देश के सैनिक जो करवा चौथ और ना जाने रक्षाबंधन कैसे कैसे त्योहारों को छोड़ करके सरहद पे देश के सैनिकों की रक्षा के लिए खड़े रहते हैं। मैं पंक्तियां रखता हूं, सुनिएगा कि देश हित मर मिटने का जो उठे सवाल, जननी का प्यारा एहसास नहीं गिनते, प्यार मनुहार परिवार की तो बात छोड़ो, एकमात्र शेष रही आस नहीं गिनते, और बात आन बान की हो, भारतीय शान की हो, कितनी बची हुई है श्वास नहीं गिनते, और भारती के शेर कभी उतरे जो युद्ध में तो मारते हैं शत्रुओं की लाश नहीं गिनते, मारते हैं शत्रुओं की लाश नहीं।
वाह। वाह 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 वाह, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
और चार पंक्तियां आपके मध्य में रखता हूं कि मंगल पांडे था मत वाला कह जय गौ माता झूमा था।
हम्म।
आज इस गणतंत्र के उत्सव पे हमें क्या प्रण लेना चाहिए, मैं पंक्तियां रखता हूं कि मंगल पांडे था मत वाला कह जय गौ माता झूमा था, हंसकर भगत सिंह ने भी फांसी का फंदा चूमा था, स्वयं काल का रूप थी जो वो लक्ष्मीबाई हारी थी, शेखर ने अपने मस्तक पर खुद से गोली मारी थी, नेताजी के बलिदानों को हमने भुला दिया था, फिर मां की ममता को काले पानी में सुला दिया था, फिर वीर शहीदों के खातिर दिल का दरवाजा बंद रहा, सोच के ऐसी बातों को इस अंतर मन में द्वंद रहा कि देशद्रोहियों को भगवान ने कौन से कुंडल कवच दिए, कैसे इनकी सहमे रहने वाले सौ सौ साल जिए, कैसे इनकी सहमे रहने वाले सौ सौ साल जिए।
स्वागत है। आए हाय, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर।
अब समय नहीं है अपने पैरों के नीचे फिर कांटे हो, हमें क्या प्रण लेना चाहिए कि अब समय नहीं है अपने पैरों के नीचे फिर कांटे हो, अब समय नहीं है भारत माँ के गालों पर दो चाटे हो, और अब समय नहीं उत्तराधिकार में फिर से झांसी दी जाए, और अब समय नहीं है भगत सिंह को फिर से फांसी दी जाए।
हम्म। आए हाय। हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह।
मैं अंतिम चार पंक्तियां रख के फिर आपसे विदाई लेना चाहूंगा। हमारे अभी हमने तेईस जनवरी को एक उस महामानव का जन्मोत्सव मनाया, जिसके विषय में अगर कहा जाए तो पूरा पूरा एक सेशन कम पड़ेगा। मैं बस अपनी कुछ पंक्तियां रख करके फिर अपना स्थान लेना चाहूंगा कि शास्त्री सशस्त्र हो जो देश को सशक्त करे, रैलियों का हमको बवाल नहीं चाहिए।
हम्म।
फिर अभी चौबीस का चुनाव आने वाला है, पूरे देश में एक होता है कि राजनेता कैसे होने चाहिए।
वाह।
मैं एक प्रतिमान देते हुए अपनी बात को समाप्त करूंगा कि शास्त्री सशस्त्र हो जो देश को सशक्त करे, रैलियों का हमको बवाल नहीं चाहिए, और राजनीति को बाजारू जो बनाने को तुले हैं, ऐसी मार्केट का उछाल नहीं चाहिए।
हम्म। स्वागत है। वाह।
तो भारतीय एकता अखंडता पे भी लगे जो देश के विरुद्ध वो सवाल नहीं चाहिए, और नेता हो तो एक और वो भी हो सुभाष जैसा, हमें राजनीति में दलाल नहीं चाहिए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
हमें राजनीति। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। हमारा गणतंत्र अमर रहे, हमारा देश अमर रहे। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत सुंदर। बहुत आपने अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक के मध्य में बहुत सारी बातों का जिक्र किया और साथ ही साथ हमारे नेता प्रिय सुभाष चंद्र बोस को भी याद किया। आपने उस विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम किया जो आज की आवश्यकता है, आज के युवाओं को आवश्यकता है। इसी मध्य में मैं हमारे बीच में देश के बड़े कवि, साहित्यकार, पेशे से शिक्षक आदरणीय अमरनाथ ललित भैया को बुलाना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले डॉक्टर कुमार विश्वास की चार पंक्तियां याद आती कि शोहरत ना अता करना मौला, दौलत ना अता करना मौला, शम्मे वतन की लो पर जब कुर्बान पतंगा हो, ओठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। तो इन्हीं पंक्तियों के साथ मैं आदरणीय अमरना-, अमरनाथ ललित भैया को आवाज देता हूं कि वो आए और अपना काम पाठ करें।
Prime TV के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आप सभी को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं।
साहित्यकार या शायर सबसे संवेदनशील प्राणी इस दुनिया में होते हैं। मैं उनकी संवेदनशीलता के लिए एक मुक्तक कहना चाहूंगा कि रवानी छोड़ दे पानी तो वो दरिया नहीं होता।
स्वागत है। हम्म।
रवानी छोड़ दे पानी तो वो दरिया नहीं होता।
छोड़ दे पानी वो दरिया नहीं होता।
कभी उल्फत का मारा दर्द की दौलत नहीं खोता, और न जाने कितनी आहें दफन होती एक सीने में, न जाने कितनी आहें दफन होती एक सीने में।
हम्म। आहा।
ये शायर सिर्फ अपनी आंख के आंसू नहीं रोता, ये
अरे
क्या बात, वाह वाह
शायर
हाय वाह वाह वाह
वाह,
सिर्फ अपनी आंख के आंसू नहीं रोता।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर।
और शायर ही है जो दुनिया के सब दुख दर्द महसूस कर सकता है, तो देश में चलती उठापटक भी जब वो महसूस करता है।
हम्म।
एक छोटी सी घटना से आपको जोड़ना चाहूंगा। केरल में एक व्यक्ति, एक सैनिक शहीद हुआ और एक नेताजी वहां गए, उन्होंने कुछ इस तरह की बात कही थी, मैं ना आता तो आप जानते हैं वो घटना, आप जुड़ते हैं, मैं कहने में मेरी जुबान कटकर गिर जाएगी, मैं नहीं कहना चाहता। तब मैंने लिखा था कि वो किसी की मृत्यु का परिहास करने लग गए, वो किसी की मृत्यु का परिहास करने लग गए, बलिदानियों के स्वप्न और विश्वास बिकने लग गए।
हम्म।
जब व्यथा की हद तलक आत्मा कुला उठी, हम समय के घुटन का इतिहास लिखने लग गए,
हाय हाय
क्या बात, वाह वाह,
हम समय के घुटन का इतिहास लिखने लग गए।
वाह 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 वाह।
और एक मुक्तक से आपको और जोड़ता हूं कि आज का दौर कैसा है कि चमगादड़ उल्लू बोल रहे, यह गहन तिमिर का वंदन है।
हम्म। हाय
क्या बात, वाह,
चमगादड़ उल्लू बोल रहे, यह गहन तिमिर का वंदन है। मानवता के अखुओं पर पशुता का चलता स्यंदन है। और गीत इन्हें कैसे कह दूं, गीत इन्हें कैसे कह दूं, भीतर तो पीर सुलगती है। यह जो कुछ भी मैं कहता हूं जलते भावों का क्रंदन है।
आहा। हाय हाय
यह जो कुछ भी मैं कहता हूं जलते भावों का क्रंदन है। तो इसी क्रंदन से उपजा एक गीत जो गणतंत्र दिवस पर बहुत सार्थक है, वो यह है कि हम समस्त देशवासी देशवासियों को एक आमंत्रण देना चाहता हूं इस गीत गीत के माध्यम से।
स्वागत
और इस गीत का जो शीर्षक है वह भी आमंत्रण ही है।
स्वागत।
तो मैं आमंत्रण गीत आपके लिए पढ़ता हूं कि आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
हम्म।
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है। यदि मन में सुलगन उठती हो, रह रहकर कसकन उठती हो, यदि रक्त हिलोरे लेता हो, हर रोम में सेहरन उठती हो, देश शीस मिली आजादी का यदि रुदन नहीं स्वीकार तुम्हें, अपनों से मिली गुलामी में पौरुष देता धिक्कार तुम्हें, यदि दर्द सहा ना जाता हो, अंतर तूफान मचाता हो, यदि असल युवा तुम मन से हो, तो सम्मुख ये भीषण रण है।
आहा। हाय हाय। हम्म। हाय हाय। हाँ।
क्या
हाय हाय
आ
बात, वाह,
बहुत बढ़िया, बहुत
जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब
शानदार,
सुंदर, वाह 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 वाह।
आओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें
वाह वाह वाह,
वह आमंत्रण है।
आमंत्रण है। और अगला पंक्ति देता हूं कि अंतिम व्यक्ति जूझता है अंतिम सांसों के आने तक।
हम्म।
याद करिए गांधी जी ने कहा था स्वतंत्रता देश के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए। अंतिम व्यक्ति की दशा क्या है, कहता हूं कि अंतिम व्यक्ति जूझता है अंतिम सांसों के आने तक, जीवन तो सुलगा करता है बस अग्नि चिता की पाने तक।
वाह।
मृत्यु मुक्ति बनाती है, जीवन तो भार सदृश ढोते, अपमान दंश पीड़ा सहकर हंसते चेहरों से जोर होते।
हम्म।
यदि इनकी समझ सको तड़पन, सीने में बाकी हो धड़कन, तो आओ हाथ बढ़ाओ तो लेने को अनगिन प्रण हैं।
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब
क्या बात,
बहुत बढ़िया,
आओ तुम्हें आमंत्रण,
शानदार, वाह वाह वाह,
बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर।
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है। और सपनों के महल बनाए, जिन सपनों के महल बनाए शीश कटाने वालों, आज हम गणतंत्र दिवस पर उन्हीं की याद कर रहे हैं जो इक्कीस इक्कीस बरस की उम्र में फांसी पर झूल गए, जिन्होंने अपने मस्तक पर स्वयं गोली मार ली।
हम्म।
उन, उन्होंने क्या सपने देखे थे। मैं कहता हूं कि जिन सपनों के महल बनाए शीश कटाने वालों ने, उनकी ही नींव खोद डाली इन सत्ता के मतवालों ने।
हम्म।
जिन सपनों के महल बनाए शीश कटाने वालों ने, उनकी ही नींव खोद डाली इन सत्ता के मतवालों ने। बरसों से दर्द समाया है, अब तो नासूर हुआ दुष्कर, न उठता है न दबता है जो फांस दबी कोई भीतर।
हम्म।
या तो ये पीड़ा दब जाए या सारा रक्त उबल जाए, अब नहीं सही जाती पीड़ा, रह रह कर रिश्ता व्रण है।
हाय हाय,
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें
क्या बात, वाह
बहुत बढ़िया भैया, वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद।
आमंत्रण, आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है। और सत्ता इस, इस कविता का पूर्ति पद पढ़ता हूँ, यदि आपको हृदय तक कचोटे तो एक कचोट बस जिंदा रखिएगा कि सत्ता की भूखी भेड़ें जब हड्डी तक नोच चबाती हो।
हाँ। आहा।
मैंने भेड़ को हड्डी नोचने वाला कहा तो कुछ मित्रों ने कहा भेड़ शाकाहारी होती है। मैंने कहा जब छोटे से छोटा पद पाकर के व्यक्ति भ्रष्टाचार में आकंठ डूब जाता है, तब कहता हूं कि सत्ता की भूखी भेड़ें जब हड्डी तक नोच चबाती हो, पैसे पावर के दम से जब इज्जत लूटी जाती हो, कोर्ट कचहरी नाटक हो, इंसाफ की बोली लगती हो, संसद में नोट उछलते हो और भूख से जनता मरती हो।
हम्म। हाय हाय, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
इस सड़े तंत्र की बजबज में, इस सड़े तंत्र की बजबज में जब सबसे कीचड़ लिपटा है, तुम ही जरा साफ हो लो, तुम ही जरा साफ हो लो, चौतरफा दम घोटू क्षण है। आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है,
वाह वाह वाह,
बहुत
अब आओ
बहुत शानदार,
बढ़िया,
तुम्हें आमंत्रण,
वाह,
बहुत बढ़िया,
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
बहुत
बहुत सुंदर, बहुत
बहुत
शानदार, वाह वाह।
बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बेहतरीन, शानदार संवेदनाओं को बिल्कुल एक उबाल दे देने वाली कविता हमारे मध्य में आदरणीय अमरनाथ ललित भैया ने पढ़ी। आपके रोंगटे ना खड़े हुए, आपकी संवेदनाएं ना जागृत हुई हों तो मैं, मैं नहीं मानता कि आप मनुष्य हैं। मैं आपको बहुत साधुवाद देता हूं कि इस शानदार, इस जानदार और इस गणतंत्र दिवस के विशेष कार्यक्रम में इस विशेष कविता को प्रस्तुत करने के लिए एक जिंदाबाद। अब मैं उस तरफ आता हूं कि जहां पर श्रृंगार भी पढ़ा जाता है, ओज भी पढ़ा जाता है, गीत भी पढ़े जाते हैं। तो उस तरफ हमारे मध्य में श्रीमती नीता सिंह जी हैं। मैं उन्हें, उन्हें आवाज देता हूं एक किसी के शेर से कि चांद से बढ़कर एड़ी है, चांद से बढ़कर एड़ी है कि रुखसार का आलम क्या होगा। तो मैं सीधे सीधे आवाज देता हूं कि मैम आए और अपना का पाठ शुरू करें। श्रीमती नीता सिंह जी,
नमस्कार। समस्त देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और Prime TV को भी बहुत बहुत आभार। मैं अपना काव्य पाठ स्टार्ट करने से पहले चार पंक्तियां माँ शारदे के चरणों में समर्पित करती हूँ।
स्वागत।
अंबर धरा तुम्हारा नित गान कर रहे हैं, अंबर धरा तुम्हारा नित गान कर रहे हैं, ऋषि मुनि और ज्ञानी गुणगान कर रहे हैं, ऋषि मुनि और ज्ञानी गुणगान कर रहे हैं। मधुरिम बजा के बीड़ा, मधुरिम बजा के बीड़ा, श्वेत धारिणी बिराजो, मधुरिम बजा के बीड़ा, श्वेत धारिणी बिराजो, दर पे झुकाए शीश तेरे सुत बुला रहे
हम्म।
क्या बात, वाह वाह
हैं,
बहुत बढ़िया,
वाह
दर पे झुकाए शीश तेरे सुत बुला रहे
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया,
वाह वाह,
हैं। बहुत बहुत आभार। इसके बाद मैं चार चार पंक्तियों से आपको से जुड़ने का प्रयास करती हूँ। भारत के इतिहास के पन्नों में, भारत के इतिहास के पन्नों में वीरों में साहस दम भरा है। भारत के इतिहास के पन्नों में वीरों में साहस दम भरा है। बात अगर स्वाभिमान की आए तो, बात अगर स्वाभिमान की आए तो झांसी का सम्मान बड़ा है।
हम्म।
पीठ पे बांध के कुल दीपक को, पीठ पे बांध के कुल दीपक को, मन कणिका ने कृतिमान रचा है।
हम्म। आहा, बहुत बढ़िया,
भारत के इतिहास के पन्नों में वीरों में साहस दम भरा है, वीरों में साहस दम भरा है।
बहुत बढ़िया,
और जहाँ आज़ादी की बात हो और देश के स्वतंत्रता की बात हो, वहाँ मैं चार चार पंक्तियाँ समर्पित करती हूँ अपने देश के नौजवानों के प्रति, जिसकी वजह से हम सभी लोग यहाँ अमन चैन से बैठे हैं। वतन पे मरने वालों का, वतन पे मरने वालों का अमर गुणगान रहता है, और माँ भारती को उन पे भी अभिमान रहता है, और माँ भारती को उन पे भी अभिमान रहता है। कटा देते हैं हंसते शीश जो सीमाओं पर अपने, कटा देते हैं हंसते शीश जो सीमाओं पर अपने, उन्हीं के बल बदौलत और हिंदुस्तान रहता है,
क्या बात, वाह वाह वाह,
बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा,
उन्हीं के बल तिरंगा और हिंदुस्तान रहता है। बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आपको एक गीत से जोड़ने का प्रयास करती हूँ, जो एक शहीद की पत्नी है, वो अपने पति के लिए क्या गीत गुनगुनाती है।
मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम, मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम।
वाह।
भूल गए क्यों कसमें वादे रिश्ते नाते, भूल गए क्यों कसमें वादे रिश्ते नाते, सो मत कुछ ऐसे हृदय टटोलो प्रियतम, सो मत कुछ ऐसे हृदय टटोलो प्रियतम।
हम्म। वाह।
एक शहीद जब, अ, सीमा पे शहीद होने के बाद अपने घर अपने गांव आता है तो उसकी पत्नी और उसके परिवार, अ, की क्या, अ, उस समय बे-, वो होती है अवस्था, वो मैंने, अ, लिखने का प्रयास किया है।
स्वागत है।
मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम।
हम्म। वाह।
बहन तुम्हारी राखी लेकर घर आई है, बहन तुम्हारी राखी लेकर घर आई है, रोले अक्षत साथ मिठाई भी लाई है, रोले अक्षत साथ मिठाई भी लाई है।
वाह। क्या बात, वाह।
देखो बछड़ा उछल कूद कल खेल रहा है, देखो बछड़ा उछल कूद कर खेल रहा है, गैया मैया जो कर घर में कल ही ब्याई है, गैया मैया जो कल घर में ही ब्याई है।
हम्म। वाह।
गोलू मोलू को विद्यालय पहुंचाना है, गोलू मोलू को विद्यालय पहुंचाना है, कुछ तो बोलो कानों में रस घोलो
हम्म।
क्या
प्रियतम, कुछ तो बोलो कानों में रस घोलो प्रियतम।
वाह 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 वाह, बहुत सुंदर।
उसके बाद उनके घर में जो उनके माता पिता होते हैं उनकी क्या स्थिति होती है, इन चार लाइनों से मैं आपको ले चलती हूँ, वो दृश्य दिखाने का प्रयास करती हूँ।
स्वागत है, स्वागत है।
बूढ़े अम्मा बाबा का अब कौन सहारा, बूढ़े अम्मा बाबा का अब कौन सहारा, कौन जुटाए गूंगे पशुओं का अब चारा, कौन जुटाए गूँगे पशुओं का अब चारा।
हम्म। वाह।
अब देखेगा कौन गृहस्थी जो ये कच्ची, कौन संभालेगा इस घर का बोझ हमारा, कौन संभालेगा इस घर का बोझ हमारा।
हम्म। वाह वाह।
लिपटे हुए तिरंगे में क्यों लौटे हो तुम, लिपटे हुए तिरंगे में क्यों लौटे हो तुम, इसका उत्तर दो ये आँखें खोलो
हम्म।
क्या बात, वाह वाह
प्रियतम, इसका उत्तर दो अब आँखें खोलो प्रियतम।
वाह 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 वाह।
मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम।
हम्म हम्म।
जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
लास्ट की पंक्तियां। गार्ड ऑफ ऑनर लेकर तुम चिता चढ़ रहे, गार्ड ऑफ ऑनर लेकर तुम चिता चढ़ रहे, जिम्मेदारी अपनी मेरे शीश मढ़ रहे,
हम्म। वाह
वाह
जिम्मेदारी अपनी मेरे शीश मढ़ रहे।
वाह
दो जो छोटे सिर दे गए हो तुम मुझको, वो भी चंद्र कलाएं लेकर रोज बढ़ रहे, वो भी चंद्र कलाएं लेकर रोज बढ़ रहे।
वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर।
कदम सांस के पीछे अब मेरे भी न रहेंगे, कदम सांस के पीछे अब मेरे भी न रहेंगे।
हम्म।
देने आशीर्वाद कुछ तो ही लो तुम प्रियतम,
वाह वाह वाह
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
देने आशीर्वाद ही लो कुछ ढोलो प्रियतम। मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम, मेरा कौन तुम्हारे बिन कुछ बोलो प्रियतम। जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम, जागो फिर से उठो और मुंह खोलो प्रियतम। बहुत बहुत
बहुत
वाह
धन्यवाद,
वाह वाह,
बहुत
वाह, बहुत
बहुत सुंदर,
बढ़िया, बहुत
शानदार, वाह।
बहुत सुंदर।
सुंदर, बहुत सुंदर।
बहुत बहुत।
और इस शानदार काव्य पाठ के बाद हम इस कार्यक्रम का शानदार संचालन, संचालन कर रहे सोमनाथ कश्यप की ओर बढ़ना चाहेंगे और मिर्जा गालिब के इस शेर से बुलाना चाहूंगा कि हर बात पे कहते हो कि तू क्या है, हर बात पे कहते हो कि तू क्या है, तुम ही बताओ ये अंदाजे गुफ्तगू क्या है।
हम्म।
हर एक बात पे कहते हो कि तू क्या है, तुम ही बताओ ये अंदाजे गुफ्तगू क्या है। और रगों में दौड़ के फिरने के हम नहीं कायल, जो आंख से ही न टपका तो फिर लहू क्या है, जो आंख से ही न टपका तो फिर लहू क्या है।
हम्म। हाय हाय, वाह,
इसी शेर के साथ मैं चाहता हूं कि सोमनाथ कश्यप अपना काव्य पाठ करें।
बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
मैं वहीं से शुरू करता हूं जहां से भैया ने बात छेड़ी थी। यदि देश में कुछ ऐसा हो रहा है जिसकी आवश्यकता पड़े तो उसमें हमारी और आपकी सहभागिता होना बेहद अनिवार्य है। तो चार पंक्तियों से मैं अपनी बात को रखता हूं कि हम सपनों को पंख लगाने आए हैं।
वाह।
सात आठ वर्षों से मैं जिस क्षेत्र के लिए काम कर रहा हूं, तब कहता हूं कि हम सपनों को पंख लगाने आए हैं, भूखों को अधिकार दिलाने आए हैं।
वाह।
हम सपनों को पंख लगाने आए हैं, भूखों को अधिकार दिलाने आए हैं। इस धरती पर कोई भूखा ना सोए, इस धरती पर कोई भूखा ना सोए, हम ऐसा संसार सजाने आए हैं, हम ऐसा संसार सजाने आए हैं।
क्या बात
तो इन्हीं पंक्तियों के साथ मैं एक दिहाड़ी मजदूर के मध्य में रहता हूँ, दो दो टाइप में रहता हूँ। एक जब उनको दिहाड़ी भोजन देता हूँ और एक सुबह से शाम तक जो हमारे हमारे अंदर कार्य करते हैं, उन्हीं पर आधारित एक ये गीत है जिसमें मजदूर की स्थिति यह है, एक छोटी सी भूमिका यह है कि वो लेबर चौक पर गया और कभी कई दिनों से उसका काम भी नहीं था और आज भी काम नहीं मिला। तब मैं कहता हूँ कि कई दिनों से काम नहीं था, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी।
क्या बात है, क्या बात है।
कई दिनों से काम नहीं था, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी। गीत का पहला वन निवेदित करता सुनिएगा। कई महीनों से रूठे हैं घर के चूल्हा चौका बर्तन, कई महीनों से रूठे हैं घर के चूल्हा चौका बर्तन, घर के चूल्हा चौका बर्तन, सुरती खाकर भूख मारते, सुरती खाकर भूख मारते, रोटी बनी आत की तड़पन, रोटी बनी आत की तड़पन।
हाय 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 हाय। हाय हाय।
माँ के कपड़े कटे फटे हैं, माँ के कपड़े फटे फटे हैं, रोई आंखें झिल्ली साड़ी, कई दिनों से काम नहीं था, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी।
वाह।
इस गीत का दूसरा वन निवेदित करता सुनिएगा। बिन पैसों के खातिर देखो अम्मा दवा नहीं ला पाई, बिन पैसों के खातिर देख अम्मा दवा नहीं ला पाई, बच्चे रोकर मौन हो गए, बच्चे रोकर मौन हो गए, टूट गई घर की चरपाई, टूट गई घर की चरपाई, घर के सारे छपरे टपके, घर के सारे छपरे टपके, बूंदों ने भर दी है हाड़ी, कई दिनों से काम नहीं था, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, वाह
आज गणतंत्र दिवस का उत्सव महोत्सव हम लोग मना रहे हैं, लेकिन ये देश बहुत आशावान है, वो मजदूर भी है। तब अंतिम अवस्था वो घर जा रहा, तब क्या क्या उसकी एक आशा में जा रहा है घर, तब निवेदित करता हूँ, सुनिएगा कि टूटे मन से घर को जाते, घर पे बीवी बच्चे सब तैयार हैं कि कुछ लेकर आएगा, तो शाम की रोटी बनेगी, बच्चों की कुछ टॉफी वगैरह आएंगी। तब कहता हूँ कि टूटे मन से घर को जाते, आंखों में आंसू भर आते, टूटे मन से घर को जाते, आंखों में आंसू भर आते, उम्मीदों का दीप जलाकर, उम्मीदों का दीप जलाकर, उम्मीदों का दीप जलाकर, सूर्यास्त की पीड़ा गाते, सूर्यास्त की पीड़ा गाते, दुर्दिन के झंझावातों में, दुर्दिन के झंझावातों में फंसी हुई जीवन की गाड़ी, कई दिनों से काम नहीं था, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी, मिली नहीं फिर आज दिहाड़ी।
वाह वाह वाह। वाह। वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत नमस्कार साथियों। ये हमारा का पाठ संपूर्ण हुआ। इसके साथ साथ हम पूरी टीम के साथ Prime TV के तमाम दर्शकों को गणतंत्र दिवस के इस महोत्सव को, उत्सव को बहुत सारी शुभकामनाएं देते हैं कि आप जिए और अपने हिस्से का जिए और अपने समाज में सकारात्मक स्वरूप में कार्य करिए, जो जरूरतमंद हो उसका साथ दीजिए और देश के उत्थान में अपनी भूमिका का निर्वहन करिए। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को पुनः गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।